हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप लोग सोच रहे होंगे DBT JRF का एग्ज़ाम आ गया है सर, कुछ तो बता दो। तो चलो उसी के बारे में बात करते हैं कि देखो Csir का एग्ज़ाम जो होता है ना थोड़ा सा अलग है जनाब, मतलब उसमें जो ऑनलाइन क्वेश्चन सिलेक्शन होता है बड़ा इजी हो जाता है समटाइम्स। और मैंने आपको एक रफ पेपर पे पहले भी बताया हुआ है कि कैसे लिख के आप क्वेश्चन को सॉर्ट कर सकते हैं। तो DBT JRF examination में वो आपकी तीन घंटे की स्ट्रैटेजी एक्चुअली क्या होनी चाहिए, बेसिक थिंग्स तो आपको पता ही होंगे कि कॉन्फिडेंस बूस्ट अप करके रखना है, फॉर्मूला दिमाग में चलते रहने चाहिए, जितना ज़्यादा काम रह सको, कूल रह सको, वो आपको रहना है। ये बेसिक नीड्स होती है एंड you know कि आपको ये चीज़ करनी चाहिए। एंड इसके अलावा जो है एंड uh, क्या करना है आपको कि uh, पार्ट ए में पचास क्वेश्चन आते हैं और वो पचासों के क्वेश्चन जो है आपको करने होते हैं। आपको आता है नहीं आता बात अलग है, लेकिन आप पचास वो मैक्सिमम कर सकते हैं। लेकिन पार्ट बी में दो सौ में से आपको पचास सेलेक्ट करने होते हैं और वही एक डिफ़िकल्ट टास्क है कि how to select the questions in part B. Part B में क्वेश्चंस को कैसे पता करें कि हमें यही पचास करने हैं, बाकी को कैसे लीव आउट करें। टाइम टेकिंग होता है, जल्दी जल्दी करना होता है। So there is one there is one strategy जो कि आप फॉलो कर सकते हैं उस पर्टिकुलर चीज़ को टैकल आउट करने के लिए। दैट uh, करिए क्या कि आप जब भी पेपर ऑप्ट कर रहे हो ना, जब भी पेपर सॉल्व कर रहे हो, तो उस पर्टिकुलरली टाइम में uh, आप लिखने पे, लिखने का मतलब Csir वाली स्ट्रैटेजी इस पे काम नहीं आएगी। आपका क्या करना है, question one by one, one by one, one by one, one by one करते जाओ, लेकिन क्वेश्चन को सिर्फ और सिर्फ पाँच सेकंड देना है। आप नंबर वाइज लिखने का काम कर सकते हो, बट लाइक because दो सौ क्वेश्चंस में से आपको पचास ही निकालने हैं और दो सौ नंबर मतलब कौन से पचास लिखने हैं आपको सिर्फ वो नोट डाउन करना है। ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, सिर्फ पचास नोट डाउन करने हैं, दो सौ नोट डाउन नहीं करने ना। तो कौन सी यूनिट क्या नहीं है, बस क्या करना है, स्क्रीन section B पे जाना है और उसके नेक्स्ट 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 करते जाना है एंड पेन ले लेना, रफ ले लेना। ये आपको बस पाँच पाँच सेकेंड आपको देना है। अगर नॉर्मली अगर देखा जाए तो पाँच पाँच सेकंड देना, मतलब वो इससे क्या पता चल जाएगा। जैसे मान लीजिए पहला क्वेश्चन जो है वो आपको लगा कि यार ये प्लांट फिजियो मैं कर सकता हूँ, just write the that particular question number, हाँ पैंतीस था या सॉरी पैंतीस पचास से ज़्यादा होगा तो मैं उसको ये बोल सकता हूँ कि हाँ ठीक है पचपन था। या उसके अलावा जब दूसरा क्वेश्चन आपने देखा तो ये तो पैंसठ था, अच्छा फिर पचहत्तर, फिर ऐसे करके क्वेश्चंस बढ़ते चले जाएंगे और अपने अपने पचास क्वेश्चन या पचपन क्वेश्चन सॉर्ट आउट कर दिए। अगर for each and every question just to identify कि इस क्वेश्चन पे समय देना है कि नहीं है, सिर्फ इतना डिसाइड करना है just by looking the question कि ये किस यूनिट का है। क्योंकि कई सारे यूनिट जो आप जानते तक नहीं, लेकिन ज़बरदस्ती उस क्वेश्चन को पढ़ने में पूरा वक्त जाया कर देते हैं। और कैसे पता करें कि क्वेश्चन को पाँच सेकंड में वो किस यूनिट का है, सीधे जाना है आपको लास्ट लाइन या second last line of the question पे कि कौन सा करेक्ट है, किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, तुरंत आपको आइडेंटिफाई कर लेंगे वहाँ पे, ठीक है ना। सो ये स्ट्रैटेजी आप अपना सकते हैं।
अपना पचास पचपन साठ क्वेश्चन फिल्टर आउट करके उन्हीं को ऑप्ट करिए जनाब। अगर नॉर्मल तरीके से देखा जाए तो आपके पास 200 क्वेश्चन, 200 के हिसाब से अगर मैं बोलूँ पाँच सेकंड यानी एक हज़ार सेकेंड्स, एक हज़ार सेकेंड्स या 1200 सेकेंड्स मान लेता हूँ, तो उसको करीब करीब अगर 1200 सेकेंड्स के ऊपर बात करते हैं तो that is like you have one thousand seconds. पाँच सेकेंड बहुत ज़्यादा होता है अगर मैं जनरली बोलूँ, जल्दी से अगर देखोगे सिर्फ किस यूनिट का है तो, बट स्टिल अगर आप नौ सौ भी लेके चलते हैं तो करीब करीब पंद्रह मिनट लगेगा, पंद्रह से बीस मिनट। लेकिन ये पंद्रह से बीस मिनट आपको उस पचास क्वेश्चन पे, उस साठ क्वेश्चन पे अच्छे से मेहनत करने का समय निकाल के दे देगा। ये पंद्रह से बीस मिनट जो आपका लगेगा ये आपका बहुत कुछ बता देगा। अब ये पंद्रह से बीस मिनट की प्रैक्टिस आपको अभी से करनी होगी, पहले से वहीं पे एग्जामिनेशन हॉल में जाके सीधे प्रैक्टिस करोगे तो शायद पॉसिबल नहीं है, इसीलिए इसकी प्रैक्टिस अभी से करना जनाब। मतलब अभी जो मॉक टेस्ट दे रहे होगे ना, प्रैक्टिस कर रहे होगे ना, उसी से प्रैक्टिस करिएगा। चलिए, all the very best for DBT JRF examination. फोड़ के आइएगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप फोड़ेंगे और बिल्कुल नहीं डरेंगे, ठीक है। चलिए, फैंटास्टिक।